बड़ी खबर इटावा से, रामशंकर कठेरिया का शिवपाल यादव को ऑफर, BJP में शामिल होने का दिया ऑफर। शिवपाल अखिलेश दिखावे के लिए एक साथ हैं। अखिलेश जी ने Samajwadi Party को बर्बाद कर दिया, ये कहा कठेरिया ने। और साथ ही शिवपाल यादव को ऑफर दिया कि वो BJP में आ जाएं। उन्होंने ये भी कहा कि अखिलेश यादव ने Samajwadi Party को बर्बाद कर दिया। इस वक्त शिवपाल और अखिलेश दिखावे के लिए एक साथ हैं। BJP में शामिल होने का ऑफर भी शिवपाल को दिया। रामशंकर कठेरिया ने ये बात कही।
ये पार्टी जो नेताजी ने खड़ी की थी बड़े मेहनत से, त्याग से, वो पार्टी पूरी पूरी पार्टी अखिलेश जी ने बर्बाद कर दी। तो सब अपने अपने में लगे हैं, पार्टी कहाँ जाएगी? पार्टी नहीं चल सकती ऐसे।
तो ऐसे में शिवपाल सिंह अब क्या लग रहा है कि आगे कहाँ से चुनाव लड़ेंगे या अभी नहीं लड़ेंगे?
हमारे यहाँ तो स्वागत है।
अयोध्या जनपद की थाना महाराजगंज और एंटी थेफ्ट सेल को बड़ी सफलता मिली है। मोबाइल टावर से बैटरी चोरी करने वाले दो शातिर चोरों को गिरफ्तार किया गया है। इन दोनों चोरों के पास से चोरी हुए मोबाइल टावर के पच्चीस बैटरीज मिले हैं। चोरी में इस्तेमाल टाटा विंट्रा लोडर वाहन भी बर, बरामद किया गया है। साथ ही इन चोरों से एक अवैध तमंचा और कारतूस भी पुलिस ने बरा, बरामद किया है।
थाना क्षेत्रों में पिछले कुछ समय से मोबाइल टावर्स की बैटरी चोरी की घटनाएं रिपोर्ट हो रही थी। थाना तारून, पूरा कलंदर व महाराजगंज पर इस संबंध में अभियोग भी पंजीकृत किए गए थे। घटना का अनावरण की टीमें लगी हुई थी। थाना महाराजगंज व एंटी नवगठित एंटी थेफ्ट सेल द्वारा ज्वाइंट एक ऑपरेशन किया गया था, जिसमें सफलता प्राप्त हुई है। एक अवैध तमंचा बरामद किया गया, लोहे का रॉड भी बरामद हुआ, जिससे ये मोबाइल टावर के जो ताले वाले थे उसको तोड़ते थे। इनसे पूछताछ की जा रही है, कहाँ ये बेचने के लिए जा रहे थे। पूरी इस सप्लाई चेन को, पूरी ट्रेल को स्टडी किया जा रहा है।
और अगली खबर जौनपुर जिले की है। जाफराबाद थाना क्षेत्र के धनेजा गांव के पास नई नदी के किनारे एक किशोरी का शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। सूचना मिलते ही लोगों की भारी भीड़ जुट गई। लड़की को अपनी बुआ के घर रहकर पढ़ाई किया करती थी और मंगलवार की शाम को वो गायब हो गई। इससे परिजनों द्वारा खोजबीन की गई, लेकिन कोई सुराग नहीं मिला। जाफराबाद पुलिस ने लड़की का शव बरामद किया।
थाना जाफराबाद पर एक सूचना प्राप्त हुई थी जिसमें सई नदी में एक बहता हुआ शव मिला था। शव की शिनाख्त हो गई है। नवीं क्लास में पढ़ने वाली एक छात्रा का वह शव है और थाना लाइन बाजार के अंतर्गत एक अपने रिश्तेदारों के यहाँ वह रहा रहती थी। कल से वो लापता थी, उसकी सूचना थाने पर आज सुबह दी गई थी। शव की शिनाख्त की जा रही है, हो चुकी है और आगे की विधिक कार्रवाई परिवारजनों से तहरीर प्राप्त करके की जाएगी।
लखीमपुर खीरी में एक तांत्रिक पर इलाज कराने आई महिला से रेप का मामला सामने आया। पीड़िता के आरोप के मुताबिक महिला अपनी मां के इलाज के लिए तांत्रिक मुन्ना मौलवी के पास गई थी और इस दौरान तांत्रिक उसे बहला फुसलाकर जंगल ले गया और रेप की वारदात को अंजाम दिया। साथ ही महिला ने धमकी देकर रेप करने, नब्बे हजार कैश और जेवरात ठगने का भी आरोप लगाया। पीड़ित महिला ने एस पी से शिकायत कर आरोपी के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है।
एक साल से मुन्ना मौलवी करमो प्रवाह वहाँ अपनी माता जी का लेके जाई रहन झाड़ फूँक करे। तो झाड़ फूँक कर रहे तो गए जंगल के लेके जा रहे हैं। तो कहा लगा यहाँ झाड़ फूँक करीबा तो जाओ माता जी लौंगे रह गई ले आओ जाए। तो कहूँ पानी ले पठाई दे रहे हैं तो हमारे संग शारीरिक संबंध बनाई और हम मनो करें तो वो नहीं माने। तो ये कहे लगे अगर जो मन, मना करियो या कोई से बताइयो तो जैसे और जैसे तुम्हारी अम्मा को मार डरे ऐसे तुमको मार डरीबा।
देखिए, आरोप लगाया है, उसकी जांच चल रही है। जांच में जैसा भी आएगा उस हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।
क्या आरोप लगाया गया था?
तो शोषण का आरोप लगाया गया है, तांत्रिक का पुराना मैटर है बताया जा रहा है। तो उसमें विभिन्न पहलुओं पर जांच की जा रही है, जहां जहां बता रहे हैं अब तथ्य जो सामने आएंगे उसके हिसाब से कार्रवाई की जाएगी।
मथुरा पुलिस लोकसभा चुनाव को लेकर अलर्ट मोड में आ गई है और पुलिस ने अवैध शराब के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। चेकिंग अभियान के दौरान भारी मात्रा में अवैध शराब बरामद की गई है। साथ ही पंजाब के रहने वाले एक तस्कर को गिरफ्तार कर लिया गया है। जब्त शराब की कीमत करीब पचास लाख रुपए बताई जा रही है। तस्कर ने पूछताछ में अंबाला ले जाकर आगरा में शराब खपाने की बात को कबूल किया है। यमुना एक्सप्रेसवे के मार्ट टोल प्लाजा का ये पूरा मामला है। मथुरा से BJP प्रत्याशी हेमा मालिनी ने नामांकन से पहले यमुना पूजन किया है। विश्राम घाट पर दुग्धाभिषेक कर जीत की कामना की। हेमा मालिनी कल अपना नामांकन दाखिल करेंगे। और रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, खबरें लगातार जारी हैं।